जुम्मे की नमास के दौरान हुए हिंसक प्रदर्शन के बाद यूपे पुलिस और बुल्डोजर बाबा की कारवाई चर्चा का विशे बना हुआ है रविवार को प्रयाग राज में दंगा के स्क्रिप्ट लिखने वाले जावेद पम के घट पर बुल्डोजर गर्जा एक तरफ घर गिराया जा रहा था वहीं विपक्ष कटर पंथियों और लिब्रिल गैंग की ओर से चाती पीटी जा रही थी सुमबार को सुबह से ही ट्विटर पर स्टैंड विद आफ्रीन फातिमा ट्रेंग चलाया गया जेन्यू से लेकर एम्यू तक कैमपेइन चला दिया गया ताकि कट्टर पंथि और लिब्रिल गैंग दंगाईयों को निर्दोश पता सके हम आपको हिंसक जड़ब की पटकता लिखने वाले बाप बेटी से मिलवाते हैं जिन्होंने केवाल अपना नाम बुलंद करने के लिए निर्दोशों के हाथ में पत्थर पकड़वा दिये जो तस्वीर देख रहे हैं आप ये हैं दंगा में मास्टर माई जावेद मुहमद और जावेद पंक इलाके में इनका प्रेशर इतना था कि इनके कहने मात्र से ही प्रदर्शन दंगा में बदल गया पंक के परिवार की बात की जाएं दूसरी तस्वीर में जावेद एहमद की बड़ी बेटी आफरीम पातिमा है आफरीन दिल्ली में रहती हैं बताया जाता है कि इनके संबंध टुकड़े ग्यांग से हैं जो भारत के आज भी टुकड़े करने में लगा हुआ है जानकारी के मुताबिक आफरीन जवाहरलाल नहरू विश्व द्याले में पढ़ाई कर रही है इसके साथ ही आफरीन पातिमा जेन्यू में स्टुडेंट यूनियन की काउंसलर थे देश में जब जब प्रदर्शन हिंसा या दंगा हुआ तब तब आफरीन के नाम आसमान पर दिखाई दिये C.E.A. प्रोटेस्ट शाहीन बाग जेन्यू विंसा हिजाब कई मौकों पर आफरीन आफ़त बनी रही बताया जाता है आफरीन ने एंटी C.E.A. प्रोटेस्ट में बढ़ चर कर हिस्सा लिया था शाहीन बाग में आंदोलन के दोरान आफरीन पातिमा जेन्यू से लेकर इलाबाद तक सक्रिय रही थी आफरीन की अफसाने का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि आफरीन जेन्यू में आतंकी अफजल गुरू के समर्थन में नारिब बादरी करती थी और तो और हिमायत में भी खड़ी हुआ करती थी कहा ये भी जाता है कि वो देश-द्रो का मुकदमा का सामना कर रहे शरजील इमाम के संपर्थ में थी वहीं मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आफरीन का जन्म प्रयाग राज में हुआ था आफरीन ने ग्राजुएशन के लिए अलिगर मुस्लिम विश्विविद्याले में दाखिला लिया जबकि एम्यू से लिंग्विस्टिक्स में बी ए ओनर्स और एमे किया आफरीन एम्यू में पढ़ाई करने के दौरान ही शात्र राजमीती में सक्रिय हो गई थी तबी से वो छात्रों की समस्याओं पर अपने विचार प्रमुक्ता से जाहिर करती रही है फिलहाल प्रयाग राज पुलिस पंप के पेज को खोलने में लगी हुई है पुलिस का कहना है कि अगर वो भी इस मामले में दोशी पाई गई तो दिल्ली पुलिस से संपर्क कर अपनी टीमें वहाँ भेज कर उसे हिरासत में लिया जाएगा बहराल आप रिंग के बारे में खौफनाग जानकारी सामने आनके बार पुलिस उसके पुराने रिकॉर्ड्स को खंगान ले में जुटी है पुलिचिकल देस्ट चन्हितान